Hello friends, welcome back to my YouTube channel the Vani classes. Guys, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने शुरू की है हमारी HPTET preparation series, जिसमें से कुछ पिछली दो videos में मैं आपके साथ HPTET MEDICAL का previous year question paper discuss कर रही हूँ ईयर 2012 का। आज उस ही पेपर की तीसरी वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसमें हम कोशिश करेंगे कि पूरे 150 क्वेश्चन इस पेपर के डिस्कस करें। हमने पहले की थे 77 क्वेश्चंस तक, आज हम 78 से 150 तक क्वेश्चंस करेंगे, जिसमें इसकी जीके सेक्शन भी आएगी, केमिस्ट्री सेक्शन भी आएगी और biology सेक्शन के भी अबाउट 10 टू 12 क्वेश्चन इसमें होंगे। तो आपको वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है बट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ do like, channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ do subscribe, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव videos लाती रहती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 78 से। So question number 78 is Halley's comet appears once in. Halley's comet ये एक तरह का कॉमेट है और वो कितने सालों में एक बार दिखता है? In 76 years, in 86 years, in 60 years या फिर डी 100 ईयर्स। सो जो हेली कॉमेट है उसका ये है कि वो 75 टू 79 ईयर्स में एक बार देखा जाता है। सो यहाँ पर होगा हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए की 76 ईयर्स में एक बार देखा जाता है। Okay, question number 79, which is the longest bone in human skeleton system? हमारे ह्यूमन स्केलेटन सिस्टम में सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? ह्यूमरस, फीमर, टिबिया, कैल्केनियम। जो सबसे लंबी बोन है वो है हमारी फीमर, जो पाई जाती है कहाँ पर? लेग्स में, लेग्स के अपर पोर्शन में। और एक है हमारी स्मॉलेस्ट बोन जो है स्टेप्स, और स्टेप्स पाई जाती हैं ईयर में। Okay okay question number 80, pygmies are the tribes of. जो पिग्मीज पीपल हैं वो कहाँ की ट्राइब है, वो कहाँ पर रहते हैं? अफ्रीका, नेपाल, जेर या फिर D New Zealand. So pygmies tribe हैं अफ्रीका की, और इनकी जो हाइट होती है ये बहुत ही छोटी हाइट वाले लोग होते हैं जो पिग्मीज होते हैं ये, ठीक है, ऑप्शन ए होगा right answer. Question number 81, the hottest place on earth is in. ये जो ऑप्शंस हैं इनमें से जो सबसे हॉटेस्ट प्लेस है अर्थ का वो कहाँ पर है? साउथ अफ्रीका, अमेरिका, इंडिया या फिर लीबिया। सो ये जो ऑप्शंस हैं इनमें से सबसे हॉटेस्ट प्लेस है अर्थ का लीबिया में। और ये कब ऑब्जर्व किया गया था? ये ऑब्जर्व किया गया था 13 सितंबर 1922 में। वहाँ पर टेम्परेचर था सबसे highest temperature 58 degree Celsius. Question number 82, the time interval between a high tide and low tide. ठीक है, हाई टाइड और लो टाइड के बीच में जो इंटरवल है वो कितना होता है? 3 hours 13 minute, 6 hours 13 minute, 9 hours 13 minute या फिर डी 12 आवर्स।
सो ये इंटरवल होता है 6 आवर्स एंड 13 मिनट का। Option B is the right answer. Question number 83, the world famous Khajuraho temple was build by. जो खजुराहो टेम्पल है, खजुराहो मंदिर है, वो किसने बनाया था? चौहान्स ने, सोलंकीज ने, परमर्स ने या फिर चंदेलास ने? सो ये बनाया था चंदेल ने। Option D is the right answer. Question number 84, who wrote Shahnama? Shahnama किसने लिखा? फिरदौसी, मुबारक शाह, ज़ियाउद्दीन बरानी या फिर D Chanakya. So Shahnama was written by Firdausi. Option A is the right answer. Question number 85, pollutant from motor cars exhaust that causes mental disease is. ऐसा पॉल्यूटेंट जो मोटर कार्स के एग्जॉस्ट से निकलता है और वो मेंटल डिजीज कोज करता है, वो कौन सा पॉल्यूटेंट है? Lead, NO2, SO2, Hg यानी कि मरकरी। सो ये है lead. Option A is the right answer. Okay, 86, formation of ozone hole is maximum over. जो ओजोन होल है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? India, Africa, Antarctica, Europe. So ozone hole सबसे ज़्यादा अंटार्कटिका के ऊपर। Okay, question number 87, French Revolution broke out in, यानी कि फ्रांस की क्रांति कब शुरू हुई? 1798, 1789, 1898 या फिर 1889। सो फ्रांस की क्रांति शुरू हुई 1789 में और वो कब तक चली? 1799 तक। Okay, question number 88, in 1857 uprising did not take place at. 1857 में विद्रोह कहाँ पर नहीं हुआ? ठीक है, कहाँ पर नहीं हुआ ये पूछा है। अवध, मद्रास, मध्य प्रदेश, ईस्ट पंजाब। सो ये नहीं हुआ विद्रोह उस समय मद्रास में। Okay, question number 89, the All India Muslim League was founded in the year. All India Muslim League कब फाउंड की गई, किस ईयर में उसकी शुरुआत हुई? 1906, 1905, 1909 या फिर 1904 में। तो ये हुई 1906 में। Is the right answer. Question number 90, Mahatma Gandhi first experience with mass movement in India was at Champaran, Bardoli, Chauri Chaura, Gujarat. तो ये शुरू हुई थी चंपारण से, चंपारण आंदोलन भी कहते हैं हम इसको। Question number 91, Vande Mataram was written by. Vande Mataram को किसने लिखा? मोह-, मोहम्मद इकबाल, बंकिम चंद्र चटर्जी, बीजे तिलक, रविंद्रनाथ टैगोर। सो वंदे मातरम को लिखा बंकिम चंद्र चटर्जी ने और रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा हमारा national anthem. Okay, national anthem.
Question number 92, the Kaziranga national park is situated in. बहुत बार काजीरंगा नेशनल पार्क से क्वेश्चन आता है, ये जीके में भी आता है और बायोलॉजी में भी पूछा जाता है। तो काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पर है? असम में, बिहार में, वेस्ट बंगाल में या फिर महाराष्ट्र में? तो काजीरंगा नेशनल पार्क है असम में और ये किसके लिए फेमस है ये भी पूछा जाता है। तो काजीरंगा नेशनल पार्क फेमस है for its one horned rhino. Okay, एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है Kaziranga national park. Question number 93, Jatakas are the stories of the previous birth of Buddha, Mahavira, Krishna या फिर D none of these. So जातक कथाएं फेमस हैं बुद्धास की स्टोरी के लिए। Option A is the right answer. Question number 94, the Indian board of wild life was constituted in. इसको हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं I B W L. The Indian board of wild life constitute की गई 1952, 1962, 1972, 1974। Right answer is option A, that is 1952। Okay, question number 95, name the island of India which is an active volcano. India का कौन सा ऐसा आइलैंड है जो अभी भी एक्टिव वोल्केनो है? Ross island, Nicobar island, Lakshadweep या फिर डी बैरन आइलैंड। सो ये है Barren island. Option D is the right answer. Question number 96, which state is the southern neighbour of Jammu and Kashmir? Uttarakhand, Himachal Pradesh, Punjab, Haryana. Right answer है हमारा option B, that is Himachal Pradesh. Question number 97, जो साइक्लोन होता है उसमें जो लो प्रेशर एरिया होता है वो सेंटर में होता है या फिर नहीं होता है? तो यस, साइक्लोन में लो प्रेशर एरिया होता है at the centre. Option A is the right answer. Question number 98, the origin of Beas is in. Beas नदी का ओरिजिन कहाँ पर है? Verinag in Kashmir, Beas Kund, Kailash Mansarovar, D Gangotri. So its origin in Beas Kund. Option B is the right answer. Question number 99, the largest glacier in Himachal Pradesh is. Himachal Pradesh में सबसे लार्जेस्ट ग्लेशियर कौन सा है? बड़ा Shigri, Chandra glacier, Pirat glacier, Parvati and Dudhon. So सबसे बड़ा ग्लेशियर है बड़ा शिगरी ग्लेशियर जो है, और सबसे छोटा है छोटा शिगरी। ऑप्शन ए होगा यहाँ पे हमारा राइट आंसर। और ये लार्जेस्ट ग्लेशियर कहाँ पर है? ये है डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। Okay, question number 100, who was the founder of Chamba district? Chamba district का निर्माण किसने किया? किन्हें चंबा डिस्ट्रिक्ट का फाउंडर कहा जाता है? Veer Singh, Meru Varman, Hathi Singh, none of these. Right answer is option B, that is Meru Varman को कहा जाता है founder of Chamba district. Question number 101, Pathankot to Mandi is a national highway of number. Pathankot से जो मंडी का नेशनल हाईवे है उसका क्या नंबर है? 21, 20, 23, 24। Right answer is option B, that is N H 20।
Question number 102, India's first F1 racing track is situated in Lucknow, Kolkata, Delhi, Greater Noida. Right answer है हमारा option D, that is Greater Noida में इंडिया का पहला एफ वन रेसिंग ट्रैक बनाया गया। Okay, 103, which of the following is a tributary of Beas river? Beas river की इनमें से ट्रिब्यूटरी कौन सी है? Chandra, Mankund, Baira, Sirkund. Option B is the right answer, that is Mankund. Question number 104, the most literate district in HP is. Himachal Pradesh में सबसे शिक्षित जो डिस्ट्रिक्ट है, शिक्षित है, वो किसे कहा जाता है? बिलासपुर, हमीरपुर, शिमला, कांगड़ा। राइट आंसर है option B, that is Hamirpur को। 105, when Gandhi ji visited Shimla. Shimla में गांधी जी कब आए थे, किस ईयर में आए थे? बहुत ही इजी, बहुत ही basic question, option D, that is 1921 में। 106, HP area and languages written by, जो बुक है एचपी एरिया एंड लैंग्वेजेस उसको किसने लिखा? Shanta Kumar, doctor Y S Parmar, Hari Ram Jastan, none of these. Right answer is option B, that is doctor Y S Parmar ji ने। Okay, question number 107, the infamous two G scam is related with. जो टू जी स्कैम हुआ था वो किसके साथ रिलेटेड है? प्रिंट मीडिया, एंटरटेनमेंट के साथ, टेलीकम्युनिकेशन के साथ, नन ऑफ दीज। सो ये रिलेटेड है with telecommunication. Option C is the right answer. So guys, यहाँ पे हमारी जो जीके सेक्शन है इस पेपर की वो कंप्लीट होती है। अब आती है हमारी chemistry section. Okay Okay, question number 108, which of the following non-metals occur in liquid form at room temperature? इनमें से कौन सा मेटल ऐसा है जो लिक्विड फॉर्म में होता है रूम टेम्परेचर पे? Okay, bromine, carbon, sulphur, chlorine. बहुत ही बेसिक, बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। राइट आंसर है हमारा option A, that is bromine. Okay, question number 109, soaps are sodium salts of. Soaps जो होते हैं वो सोडियम सॉल्ट्स होते हैं, बट किसके होते हैं? मिनरल एसिड्स के, फैटी एसिड्स के, बेसिस के, कार्बोनिक एसिड्स के। Right answer is option B, that is of fatty acids. Question number 110, carbon dioxide turns lime water milky due to the formation of. जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो लाइम वाटर को मिल्की बना देती है किसकी फॉर्मेशन की वजह से? ओके, राइट आंसर होगा हमारा इसका option B, that is calcium carbonate की वजह से। Question number 111, when SO2 dissolved in water, the acid formed is. जब SO2 को हम डालते हैं किसमें? वाटर में, तो कौन सा एसिड बनता है? ठीक है, sulphuric acid, sulphurous acid, sulphonic acid, oleum. उस समय बनता है एच टू एस ओ थ्री, यानी कि sulphurous acid. Option B is the right answer.
Question number 112, the property of metals by virtue of which it can be drawn into wires is called. यानी कि जो मेटल्स होते हैं उनकी ये प्रॉपर्टी है कि वो वायर्स में उनको हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको क्या कहते हैं? Hardness of metals, malleability, ductility, both B and C. तो इस प्रोसेस को कहा जाता है डक्टिलिटी, जब हम मेटल्स को वायर में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और एक और प्रॉपर्टी होती है मेटल्स की, वो ये होती है कि हम मेटल्स को किस में कन्वर्ट कर सकते हैं? इन शीट्स। ओके, सो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है मेलेबिलिटी। आपसे मेलेबिलिटी से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, डक्टिलिटी से भी पूछा जाता है। मेलेबिलिटी यानी कि जब आप मेटल को शीट्स में कन्वर्ट करते हो, और डक्टिलिटी जब आप मेटल को वायर्स में कन्वर्ट करते हो। ओके, इस क्वेश्चन का right answer is option C, that is ductility. Okay, question number 113, an element X, कोई एलिमेंट है X, has 12 proton in its nucleus, उसके न्यूक्लियस में कितने प्रोटॉन्स हैं? 12। तो which group of the periodic table it will belong, वो पीरियोडिक टेबल के किस ग्रुप से बिलोंग करता है, ठीक है। सो कोई एलिमेंट एक्स है तो उसके 12 प्रोटॉन्स है, यानी कि उसका जो एटॉमिक नंबर होगा वो 12 होगा। सो एटॉमिक नंबर 12 है किसका? मैग्नीशियम का। ओके, और उसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो है 282। Okay, question number 114, which among the following is not a transuranic element. इनमें से कौन सा ट्रांसयूरेनिक एलिमेंट नहीं है? और जो ट्रांसयूरेनिक एलिमेंट्स ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जिनका एटॉमिक नंबर 92 से ऊपर हो। पहले हम इनके एटॉमिक नंबर देखेंगे, फिर देखेंगे कि ये क्वेश्चन जो है वो सही पूछा गया है या फिर नहीं, या फिर कौन सा ऑप्शन सही होगा। ओके, पहले आता है हमारा यूरेनियम जिसका एटॉमिक नंबर है 92, फिर आता है पोलोनियम जिसका एटॉमिक नंबर है 84, फिर आता है रेडॉन जिसका एटॉमिक नंबर है 86, देन आता है अमरीशियम जिसका एटॉमिक नंबर है 95। ठीक है, तो इनमें से जो ट्रांसयूरेनिक एलिमेंट्स नहीं हैं वो ये देखो ए भी हो गया, सी भी हो गया और बी भी हो गया। ठीक है, ये तीनों ट्रांसयूरेनिक एलिमेंट्स नहीं हैं क्योंकि इनके जो एटॉमिक नंबर्स हैं वो 92 से कम हैं। और जो ट्रांसयूरेनिक एलिमेंट है वो है option D, that is americium. इसलिए ये जो क्वेश्चन जो पूछा गया यही गलत है। इसमें ये होना था कि which among the following is a transuranic element, तब हमारा राइट आंसर होता option D, that is americium. Okay, तो आपको इस तरह से क्वेश्चन पढ़ लेना है। Question 115, the element with highest electronegativity in the periodic table is. कौन सा एलिमेंट है पीरियोडिक टेबल में जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिव जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो सबसे हाईएस्ट है? ओके, ये बहुत इजी है, इसका right answer option B, that is fluorine.
Okay, question number 116, which of the following statements is wrong. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो गलत है, ठीक है, आपको बताना कौन सी रॉन्ग है। Okay, option A, an atom is electrically neutral. हाँ, तो ये सही है, एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होते हैं। The size of cation is smaller than that of corresponding atom, ये भी सही है कि जो कैटायन का साइज होता है वो छोटा होता है। फिर आता है size of anion is bigger, ये भी ठीक है, एनायन का साइज बिगर होता है। अब देखते हैं option D, an atom and its ion have an unequal number of protons. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन डी, क्योंकि हमसे यही पूछा गया है कि कौन सी स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो वो है option D. Okay okay, now question 117, which of these have a triple covalent bond. इनमें से किसका ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड होता है? P H three, A L C L three, C three H eight, D C two H six. So जो इसका कोवलेंट ट्रिपल बॉन्ड होता है वो होता है, इसका स्ट्रक्चर इस तरह से होता है, C triple bond C H H बन गया सी टू एच टू, ठीक है, ये है हमारी इथाइलिन। सो इसमें ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड है, option D is the right answer. Question 118, the formula of silver phosphate is. Silver phosphate का फॉर्मूला क्या होता है? सो सिल्वर फॉस्फेट का फॉर्मूला होता है A G three P O four. Option B is the right answer. Question number 119 की जो क्वेश्चन है इसमें आपको एक रिएक्शन दिया गया है जिसको आपको बैलेंस करना है, ठीक है। A B C D E values दी गई हैं इन सभी के आगे, तो आपको देखना है कि किससे ये बैलेंस होगा, किन वैल्यू से बैलेंस होगा। तो ये होगा ऑप्शन सी से। आप इनको पुट करके भी देख सकते हो, जैसे one F E two O three plus three H two, it gives two F E plus three H two O, ठीक है। आप देख सकते हो जैसे आयरन दोनों साइड टू हैं, ऑक्सीजन दोनों साइड थ्री हैं, है ना, और जो हाइड्रोजन है वो दोनों साइड सिक्स हैं। तो इस तरह से ये रिएक्शन बैलेंस हो जाता है। Option C is the right answer. Question 120, the property of an element to form a bond with itself is known as. किसी एटम की ऐसी प्रॉपर्टी कि वो अपने साथ ही बॉन्ड बना सकता है उसको कहते हैं हम catenation. Option B is the right answer. Question number 121, the formula of oleum is. Oleum का फॉर्मूला बहुत बार पूछा जाता है कि ओलियम का क्या फॉर्मूला है। सो ओलियम का फॉर्मूला है H two S two O seven. Option C is the right answer. Question 122, the plastic which soften upon heating but regains its properties on cooling are called. ऐसी प्लास्टिक जो हीटिंग पर सॉफ्ट हो जाती हैं बट जब हम उनको कूल करते हैं तो वो अपनी प्रॉपर्टीज़ में वापस आ जाती हैं, इट रिगेन्स इट्स प्रॉपर्टीज़। उस तरह की प्लास्टिक को हम क्या कहते हैं? Thermoplastic, thermosetting plastic, thermoelastic, D cellulose. तो इस तरह की प्लास्टिक को कहते हैं हम thermoplastic. Okay, Option A is the right answer. Now question number 123, the common name of sodium bicarbonate is. Sodium bicarbonate का कॉमन नेम क्या होता है? ठीक है, इसका कॉमन नेम होता है baking powder. Option B is the right answer. Question number 124, which amongst of the following will not conduct electricity? इनमें से कौन सा ऐसा है जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करता है? सो, वो है हमारा C six H twelve O six, जो किसका फॉर्मूला है? ग्लूकोज का। Okay, question 125, a clinical thermometer is calibrated from. जो क्लिनिकल थर्मोमीटर होता है, जो डॉक्टर थर्मोमीटर होता है, वो टेम्परेचर कहाँ से कहाँ तक मेज़र करता है? सो, वो मेज़र करता है 25 degree Celsius to 42 degree Celsius तक। Option B is the right answer. Question 126, the process of reduction involves. जो रिडक्शन का प्रोसेस होता है उसमें क्या होता है? Removal of hydrogen, gain of electron, addition of oxygen, D loss of electron. So reduction में गेन होता है इलेक्ट्रॉन्स का और ऑक्सीडेशन में होता है लॉस इलेक्ट्रॉन्स का। Option B is the right answer. Question 127, the monomer of natural rubber is. Natural rubber का मोनोमर क्या है? जो नेचुरल रबर है वो एक पॉलीमर है और इसका मोनोमर क्या है? इसका मोनोमर है isoprene. Option C is the right answer. 128, which of the following is not an organic acid? इनमें से कौन सा ऑर्गेनिक एसिड नहीं है? जो ऑर्गेनिक एसिड नहीं है वो है nitric acid, H N O three. Option D is the right answer. Question 129, milk of magnesia is an. जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है वो क्या है? एसिड है, बेस है, एंटासिड है या फिर रॉक सॉल्ट है? तो ये एक एंटासिड है। Option C is the right answer. और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को। Okay, question 130, which of the following is a basic oxide? इनमें से कौन सा बेसिक ऑक्साइड है? तो वो है calcium oxide. Option A is the right answer. Question 131, sodium carbonate is prepared by. Sodium carbonate कैसे बनता है, किस प्रोसेस से बनता है? Solvay process, Beckmann's plant, Haber's process, adding water to lime. So ये बनता है सेल्वीज प्रोसेस से। Option A is the right answer. Question 132, which of the following are isomers? इनमें से आइसोमर्स कौन कौन से हैं? सो जो आइसोमर हैं वो है isobutane and butane. Option D is the right answer. Okay, question 133, the allotrope of carbon which is a good conductor of heat and electricity. Carbon का ऐसा कौन सा एलोट्रोप है जो गुड कंडक्टर है हीट का भी और इलेक्ट्रिसिटी का भी? ठीक है, कार्बन की तीन एलोट्रोपिक्स फॉर्म होती है जिसमें से दो यहाँ पर दी गई हैं, डायमंड है, ग्रेफाइट और एक होती है बुकमिनिस्टर फुलरीन। ओके, सो जो सबसे अच्छा कंडक्टर है वो है ग्रेफाइट Option C is the right answer. Question number 134, which of the following is a monobasic acid? इनमें से कौन सा एक मोनोबेसिक एसिड है? सो, जो मोनोबेसिक एसिड है वो है option B, that is C H three C O O H, ये है हमारा acetic acid. Okay, this is monobasic acid. Question 135, pH of tomato juice is 4। Tomato juice का जो पीएच है वो 4 है, इसका क्या मतलब है? क्या ये बेसिक है, न्यूट्रल है, एसिडिक है या फिर डी नन ऑफ these? तो जो एसिडिक पीएच होता है वो होता है हमारा 7 से नीचे वाला, जो 7 होता है वो होता है न्यूट्रल और 7 से ऊपर जो होते हैं वो होते हैं बेसिक। ओके, जो अगर 4 है, 4 है तो ये होगा acidic. Option C is the right answer. Question 136, which of the following is a neutralisation reaction? इनमें से कौन सा न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है? सो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन इस तरह से होता है कि acid plus base gives salt plus water. ठीक है, तो इस तरह से रिएक्शन हो रहा है हमारे ऑप्शन ए में। ठीक है, एंड में सोल्ट एंड वाटर रिलीज हुए, तो ऑप्शन ए होगा हमारा neutralisation reaction. Question 137, scattering of light by colloidal particles is known as. जब लाइट की स्कैटरिंग होती है कोलोइडल पार्टिकल्स से तो उसको क्या कहते हैं हम? तो इसको कहा जाता है Tyndall effect. Option B is the right answer. Question 138, the first person to see a cell under the microscope was. सबसे पहले माइक्रोस्कोप के अंदर कोशिका को किसने देखा? Okay, M Schleiden, T Schwann, Robert Hooke, Anton van Leeuwenhoek. तो इसको देखा रॉबर्ट हुक ने। Option C is the right answer. अब हमारे कुछ क्वेश्चंस आगे हैं इसमें biology_section के, ठीक है, पहले केमिस्ट्री के थे, biology के आगे हैं। Question 139, nitrogen fixation in leguminous plants is done by. जो लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं जैसे हमारा पी हो गया, ग्राम हो गया, इसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन कौन करता है? Acetobacter, Salmonella, Rhizobium bacteria, D Penicillium. तो ये करता है Rhizobium bacteria. Option C is the right answer. Chemicals use to control the weeds are called. ऐसे केमिकल्स जिनको वीड्स के कंट्रोल के लिए यूज किया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? इंसेक्टिसाइड, वीडिसाइड, मैन्योर, फर्टिलाइजेशन। तो उनको कहा जाता है वीडिसाइड, जो वीड्स को कंट्रोल करते हैं। 141, the process of separation of grain and chaff by farmers with small land holdings is called. जब हम दाने को भूसे से अलग करते हैं तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? Threshing, winnowing, harvesting, D both A and C. तो इस प्रोसेस को कहा जाता है विनोइंग। ओके, 142 को the process of obtaining nutrition by feeding on dead and decaying matter is called. ऐसा प्रोसेस जिसमें ऑर्गेनिज्म डेड डिकेइंग मैटर पर फीड करते हैं उसे क्या कहते हैं? Phototrophic nutrition, saprotrophic nutrition, heterotrophic nutrition या फिर डी कैनिबलिज्म। तो इसको कहा जाता है saprotrophic nutrition. Option B is the right answer. 143 living partnership between a fungus and an alga. Algae and fungus की म्यूचुअल पार्टनरशिप को क्या कहते हैं? लाइकन, बैक्टीरिया, म्यूकर, पैरासाइट। तो उसको कहा जाता है lichen. Option A is the right answer. 144 the gas exchanging structures in a plant is. किसी भी प्लांट में गैस एक्सचेंजिंग स्ट्रक्चर्स कौन कौन से होते हैं? Lenticels, stomata, leaves, both A and B. So lenticels and stomata दोनों गैस एक्सचेंजिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं प्लांट में। ऑप्शन डी होगा right answer. Question 145, the absorbed water and minerals are transported to other parts of the plant by network of tubes. यानी कि वाटर की ट्रांसपोर्ट किसके थ्रू होती है पूरे प्लांट में? फ्लोएम के थ्रू, फाइबर्स के थ्रू, बार्क के थ्रू या फिर जाइलम के थ्रू। सो वाटर को कंडक्ट करता है जाइलम और फूड को कंडक्ट करता है फ्लोएम। एफ से फ्लोएम और एफ से फूड, है ना। ऑप्शन ए होगा तब राइट आंसर, अगर फूड पूछा गया होगा तो, और यहाँ पे वाटर है तो जाइलम होगा। Okay. Question number 146, evaporation of water molecules in the form of water vapors from plant surface, especially leaves, is called. जब वाटर मॉलिक्यूल्स की इवेपोरेशन होती है वाटर वेपर्स के फॉर्म में, स्पेशली लीव्स में, तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम? Evaporation, respiration, transpiration, both A and B. तो इस प्रोसेस को कहा जाता है transpiration. Option C is the right answer. Question number 147, the areas where animals and plants are protected from any disturbance to them and their habitat and the traditional life of the tribes in the area are called. उसको क्या कहते हैं जब एनिमल्स और प्लांट्स जो हैं वो किसी भी बाहरी डिस्टर्बेंस से उनको प्रोटेक्ट किया जाता है? Biosphere reserve, national park, sanctuary, none of these. उसको कहा जाता है बायोस्फीयर रिजर्व। 148, ईस्ट रिप्रोड्यूसेस बाय, जो ईस्ट है वो किस तरह से रिप्रोड्यूस करता है? Spore formation, budding, fragmentation, vegetative propagation. So yeast reproduce करता है बाय बडिंग, जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक टाइप है। Question 149, fruit is the growth of, fruit किसकी ग्रोथ है? ठीक है, फर्टिलाइज्ड ओवरी की, स्टाइल की, स्टिग्मा की या फिर एंथर की। सो फ्रूट ग्रोथ है ओवरी की, जो ओवरी है वो मैच्योर होके बनती है फ्रूट, और जो ओवरी के अंदर ओव्यूल्स होते हैं वो मैच्योर होके बनते हैं सीड्स। ठीक है, last question is tropical rain forest है, जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हैं उनमें क्या है? Poor rainfall, million of plants and animal species, poor soil, temperature ranging from 35 degree Celsius to 40 degree Celsius. So जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हैं उनमें रेनफॉल भी हैवी होते हैं और उनकी सॉइल भी बहुत अच्छी है, तो ये तो नहीं होंगे। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी कि उनमें millions of plants and animals की स्पीशीज़ हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। सो गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको कमेंट करके बताना है कि आपके टोटल में से कितने क्वेश्चन सही हुए और आपको इस तरह की और भी प्रीवियस ईयर पेपर्स की videos चाहिए तो आप कमेंट उसके लिए भी कर सकते हो। So that's all for now. Video को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ do like, channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe and thank you so much for watching. Bye bye, take care.